दोस्तों, भारत की वीर सेना की वीरता के आपने कई किस्से सुने होंगे, लेकिन इस बार हमारी सेना ने सिर्फ हथियारों से ही नहीं बल्कि दिमाग और तकनीक के दम पर ऐसा कारनामा कर दिखाया है जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। स्वागत है आपका defence yatra में, जहां आज हम आपको बताएंगे भारतीय सेना की इस कारनामे के बारे में। पंजाब का ममून मिलिट्री स्टेशन, तारीख एक ऐतिहासिक दिन और ऑपरेशन नाम Droneathon. यहां भारतीय सेना की 9th corps के गुर्ज के जवानों ने वो कर दिखाया जो किसी फिल्मी सीन से कम नहीं था। सिर्फ 3 घंटे और 50 ड्रोन तैयार। जी हां, आपने सही सुना, मात्र 3 घंटों में भारतीय सेना के जवानों ने 50 ड्रोन असेंबल कर दिए। यह कोई साधारण ड्रोन नहीं थे, बल्कि आधुनिक युद्ध और निगरानी के लिए बनाए गए हाईटेक ड्रोन जो दुश्मन की हर हरकत पर बाज की नजर रख सकते हैं। कैसे हुआ यह चमत्कार? इस ऑपरेशन का नाम दिया गया Droneathon। यह एक लाइव एक्सरसाइज थी जिसमें जवानों को कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा ड्रोन बनाकर तैयार करनी थी। लेकिन यहाँ बात सिर्फ तकनीक की नहीं, बल्कि यहाँ बात थी टीम वर्क, डिसिप्लिन और स्पीड की। हर सैनिक ने अपनी ट्रेनिंग, कौशल और समर्पण को इस तरह जोड़ा कि 3 घंटे बाद पूरा मैदान उड़ने के लिए तैयार ड्रोन से भर चुका था। आखिर क्यों जरूरी है यह ड्रोन? आजकल के युद्ध सिर्फ मोर्चे पर लड़े जाने वाले नहीं हैं। आधुनिक युद्ध में DroneTechnology दुश्मन की प्लानिंग को भांपने, उनकी पोजीशन ट्रैक करने और सही समय पर सटीक वार करने का सबसे बड़ा हथियार बन चुकी है। इन 50 ड्रोन का इस्तेमाल कहाँ होगा? काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन में, बॉर्डर सर्विलांस में और दुश्मन की हरकतों पर चौबीसों घंटे नजर रखने में किया जाएगा। आत्मनिर्भर भारत की दिशा में बड़ा कदम। यह उपलब्धि सिर्फ एक रिकॉर्ड नहीं, या आत्मनिर्भर भारत के सपने की तरफ एक और मजबूत कदम है। हमारी सेना अब विदेशी तकनीक पर निर्भर रहने के बजाय खुद अपने जवानों के हाथों से तकनीकी क्षमता विकसित कर रही है। ड्रोन असेंबली का यह मिशन दिखाता है कि भारतीय सेना सिर्फ लड़ने में ही नहीं, बल्कि बनाने और इनोवेशन में भी दुनिया से आगे है। दुनिया को संदेश। जब दुनिया के बड़े बड़े देश DroneTechnology में भारी निवेश कर रहे हैं, तो भारत की सेना यह दिखा रही है कि हमारे पास सिर्फ ताकत ही नहीं, बल्कि तेज दिमाग और जज्बा भी है। 50 ड्रोन, 3 घंटे और एक टीम, यह है असली भारतीय सेना की पहचान। दुश्मन चाहे जमीन पर हो या आसमान में, अब हमारे जवान हर दिशा से जवाब देने के लिए तैयार हैं। यह है नई भारतीय सेना, जो सिर्फ सीमा पर ही नहीं बल्कि तकनीक के हर मोर्चे पर जीत हासिल कर रही है। यह है हमारे जवान जिनके लिए कोई मिशन असंभव नहीं है, और यह है वो ड्रोन जो आने वाले समय में भारत की सुरक्षा का उड़ता हुआ कवच बनेंगे।
यदि हमारे द्वारा बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर व हमारे चैनल defence yatra को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।